जी, Microsoft PowerPoint 2010 के अंदर हमारे पास keyboard के shortcuts मौझूद हैं. keyboard shortcuts का मतलब यह है कि हम अपने mouse को ना use करें और अपने keyboard की different keys को दबा के तो अपना function जो है वो कर लें. तो सबसे असान तरीफा अगर फंक्शन हम करना चाहें, मसलन अगर मैं इस sentence को copy करके subtitle में paste करना जाता हूं, तो मैं mouse की through कर सकता हूं, इसको select करके copy और फिर यहां पर paste कर सकता हूं. एक तो यह तरीफा है, दूसरा तरीफा यह है जो हम keyboard से कर सकते हैं, और यह use होता है जब हमारे पास बहुत ज्यादा text हो या हमें बार-बार mouse को ले जाने में दिकत महसूस हो, तो हम यह तरीका इस्तमाल करते हैं. तो सबसे पहले, अगर मैंने इसको यहां पर paste करना है, तो उसके लिए मैं यहां पर क्लिक करूंगा, और paste के उपर जाओंगा, तो यहां पर मेरे पास लिखावाएगा Ctrl V, Ctrl Plus V, Ctrl Plus V का मतलब यह है कि मैं Ctrl को दबा के रखो, और फिर V दबाओं और फिर दोनों को छोड़ दो, तो मैं देखूंगा कि यह चीज पेस्ट होजेगी माउस के बगएर, तो मैं करता हूं Ctrl V, तो यह आप देखें कि यह आपके सामने पेस्ट होगे कीबोर्ड के थरू, इसी तरह अगर मैं इसको सेव करना चाहता हूं, तो Ctrl S, तो यह मेरा डॉक्यमेंट जो है सेव हो गया, बास अकाद मुझे इन कीबोर्ड शॉर्ट कट्स का नहीं पता होता, तो उसके लिए जो सबसे असान तरीफा है, Microsoft PowerPoint 2010 के अंदर को यह है कि आप Alt की की दबाएगे, जब आप Alt की की दबाएगे तो आपके सामने यह मुख्लिफ badges बने वे आ जाएंगे, हरी के उपर F, H, N, G, K, A, अगर H लिखा आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि अगर मैं H अब डबाएगा अपने keyword से तो मैं Home के उसमें ribbon में चला जाओगा, मैं दबाता हूँ H, तो अब मैं Home के ribbon में आ गया हूँ, अब Home के ribbon के अंदर मुक्तलिफ मेरे पास options हैं, अगर मैं उनको दबाता हूँ, फर्स करें मैं अपने text को bold करना चाहता हूँ, तो सिबसे पहले मैं उस text को select करूँगा, दोबारा alt दबाऊंगा, फिर h दबाऊंगा, और फिर अगर मैं इसको bold करना चाहता हूँ, तो one दबा दूँगा, तो यह मेरा text bold हो गया, और यह मैंने keyboard के through किया है, mouse के जरिये नहीं किया, यह है keyboard shortcuts, और हम किस तरह इनको use कर सकते हैं, और किस तरह इनको हम इस्तेमाद कर सकते हैं,